Probability के कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए ये एक्टिविटीज़ बड़ी अच्छी हैं। इनको आप खुद विजुलाइज करके या खुद प्रैक्टिकली करके ज़रूर देखना, उससे Probability आपको और अच्छे से समझ में आएगी। ये एक्टिविटी क्या कहती है? Ask all the students in your class to write a three digit number. तो जैसे ये मैंने कुछ 3 डिजिट नंबर सैम्पल की तरह से यहाँ पे रख लिया ऑलरेडी, यानी कि 100 से लेके 999 के बीच में कोई नंबर लिखो। Choose any student from the room at random. उसके बाद हमने क्या किया कि रैंडमली क्लास में से एक स्टूडेंट को पिक किया। अब वो कहता है what is the probability that the number written by her और him is divisible by 3। कि जो स्टूडेंट हमने चूज़ किया, रैंडमली सेलेक्ट किया, क्या पॉसिबिलिटी है कि उसने जो नंबर लिखा होगा वो 3 से डिविजिबल होगा। तो हमारी एक्टिविटी तो यहीं ख़त्म हो जाती है। उसके बाद उसने सिर्फ समझाने के लिए बोला हुआ है, remember that a number is divisible by 3 if the sum of its digits is divisible by 3। तो कोई भी ऐसा नंबर जैसे 204, 204, 2 प्लस 0 प्लस 4 कितना होता है 6, तो 6 is divisible by 3, तो इसका मतलब ये नंबर भी 3 से डिविजिबल होगा। तो ये तो चलो अलग बात होगी, इसको हम छोड़ देते हैं। अब देखो, अब देखो ये बड़ी सिंपल सी बात है कि ऐसे में Probability कैसे फाइंड आउट होगी। मान लो आपकी क्लास में 50 स्टूडेंट्स हैं, अगर 50 स्टूडेंट्स हैं उनमें से मान लो कि 15 बच्चों ने ऐसा नंबर लिखा, 15 बच्चों ने एक ऐसा नंबर लिखा जो 3 से डिवाइड होता है, और बाकी के 35 बच्चों ने ऐसा नंबर लिखा जो 3 से डिवाइड नहीं होता। ठीक है, तो सिंपल सी बात है कि इसकी Probability हो जाएगी 15 डिवाइडेड बाय 50, that's it. कि जैसे इसको दूसरी तरफ से आप ऐसे कंसिडर कर सकते हो कि मैंने ये सब बच्चों से एक एक चिट ले ली और उसको उल्टा करके यहाँ पर रख लिया। ठीक है, इन सब चिट्स को मैंने ऐसे उल्टा करके रख लिया कि इसमें कौन सा नंबर लिखा हुआ है, और इसमें से 15 बच्चों ने मान लो कि ऑलरेडी नंबर लिखा है जो 3 से डिवाइड होता है, और 35 ने ऐसा नंबर लिखा है जो 3 से डिवाइड नहीं होता। तो जितने नंबर 3 से डिवाइड होते हैं उसको टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड करो, वो Probability निकल आएगी। अब दूसरी तरफ मान लो कि क्लास में टोटल स्टूडेंट 75 हैं और उनमें से 25 ने नंबर लिखा है जो 3 से डिवाइड हो, तो Probability क्या हो जाएगी 25/75। सो I am sure कि इससे आपको Probability के कॉन्सेप्ट और अच्छे से समझ में आएंगे। मैं फिर भी रिकमेंड करता हूँ कि एक बार एक्सपेरिमेंटल, ये सारी एक्सपेरिमेंटल Probability है, ओके, हमने एक एक्सपेरिमेंट किया उसके बेस पे Probability निकाली। ये Probability थ्योरेटिकल Probability से डिफरेंट हो सकती है, ओके। तो आप कोशिश करना थ्योरेटिकल Probability निकालने के लिए कि मान लो 100 से लेके 999 इसके बीच में से अगर मैं एक नंबर अगर पिक करता हूँ, अगर इसके बीच में से एक नंबर मैं पिक करता हूँ तो क्या Probability होगी कि वो 3 से डिविजिबल होगा। वो इससे डिफरेंट हो सकती है जो मैंने अभी अभी आपको एक एग्जांपल दी, ओके। इसके बारे में ज़्यादा जानना हो एक्सपेरिमेंटल Probability के बारे में तो टॉप राइट कॉर्नर में मैंने जो लिंक दिया उसको जरूर देख लेना, उससे आपके Probability के फंडामेंटल्स बहुत अच्छे से क्लियर होंगे। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.